नमस्ते दोस्तों, CineMahaul में आपका स्वागत है और यूं ही अपना प्रेम बनाए रखिए, रिव्यूज़ सुनते रहें और प्रतिक्रिया दें। सहमत हो असहमत हो, दोनों स्थितियों में प्रतिक्रिया दें। तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप मुझे सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन मारें और शेयर करें अगर पसंद आता है तो। तो इसके पहले कि मैं कुछ भूल जाऊं और जो एक बात मैं बताना चाहता हूं निर्माताओं को और हिंदी फिल्म के तमाम निर्माताओं को, वो बात सबसे पहले मैं कह दूं कि पंकज त्रिपाठी जैसी प्रतिभा को चेपू चरित्रों में डाल करके पैबंद त्रिपाठी न बना दें आप लोग। इस फिल्म में उनका काम पैबंद का तरह है, पैच की तरह दिखते हैं वे। वे बिल्कुल एक ज़रूरी किरदार हो सकते थे, लेकिन उनके साथ पूरी तरह से अन्याय किया गया है, उनकी प्रतिभा का दुरुपयोग किया गया है। ये बात खत्म हो गई। अब मैं लुका छिपी की बात करूंगा। लुका छुपी बहुत ही शानदार फिल्म है और इस फिल्म को देखा जाना चाहिए। एक अलग किस्म की रोमांटिक कॉमेडी है जो मथुरा और ग्वालियर, ग्वालियर नहीं, ग्वालियर और मथुरा के बीच में चलती है। और वहाँ की भाषा, जैसा कि मैं जानता हूँ कि कार्तिक आर्यन खुद ग्वालियर के हैं, तो उन्होंने वहाँ की भाषा को बहुत अच्छी तरह से पकड़ा है। और मैं हमेशा इस बात की ताकीद करता हूँ कि जब भी कोई किरदार अपने स्थानीय भाषा को लेके चलता है और उसे ऐसा कलाकार मिल जाए जो उस भाषा का निर्वाह कर सके, तो फिल्म का प्रभाव कुछ ज़्यादा हो जाता है। अगर इसी किरदार में कोई और दूसरा कलाकार रहता जो उस भाषा से वैसा परिचित नहीं रहता या उस भाषा को आत्मसात नहीं कर पाता, तो ये फिल्म उतना मज़ा नहीं देती जितना आज मज़ा दे रही है। तो इस फिल्म में दो चीज़ें बहुत देखने लायक हैं। एक तो live in relationship को लेकर के जो एक छोटे शहरों में या कह लें समाज के दूसरे तबकों में जो एक गलतफहमी सी बनी हुई है, चीज़ें उनकी समझ में नहीं आ रही हैं कि क्या होता है live in relationship, उसको ये फिल्म बहुत ही हल्के फुल्के अंदाज में लेकर चलती है और कहीं ना कहीं इस बात के महत्व को स्थापित करती है कि शादी के पहले लड़का और लड़की दोनों के लिए ज़रूरी है कि वे एक दूसरे को समझें, एक दूसरे को जानें और अगर इसके लिए उन्हें live in relationship में रहना पड़ता है तो वे रहें और फिर उसके बाद से तय करें कि उन्हें क्या करना है। संस्कृति रक्षक मंच टाइप के जो संस्थाएं बन गई हैं, जो धार्मिक और नैतिक संस्थाएं बन गई हैं, ये देश का कितना बिगाड़ कर रही हैं वो इस फिल्म को देखने से पता चलता है। एक बहुत अच्छी बात ये भी है कि फिल्म में बहुत सारा इनिशिएटिव जो है वो लड़की लेती है, लड़का उसको फॉलो करता है। ये एक नया अप्रोच है जो मैं पिछले दिनों बात कर रहा था कि कामकाजी प्रेमिकाएं, ये वही कामकाजी प्रेमिका है इस बार भी, जो रश्मि है वो काम करती है। पिता उसको अपने पास रखना चाहते हैं, लेकिन वहाँ भी वो सिर्फ घर में बैठ कर के रोटियाँ नहीं तोड़ना चाहती, वो कुछ करके कुछ सीखना भी चाहती हैं। तो ये बहुत बड़ा फ़र्क आ गया है। फिल्म के निर्देशक LaxmanUtekar हैं, उनकी पहली फिल्म है ये। और फिल्म के लेखक मैं अभी याद नहीं कर पा रहा हूँ, मैं फिल्म के लेखक को भी बधाई देना चाहूँगा। दोनों ने मिलकर जिस तरीके की दुनिया रची है, यह दुनिया हमारी देखी हुई हो सकती है, ग्वालियर और मथुरा के आसपास के लोग जानते होंगे इन चरित्रों को। और इन चरित्रों के साथ जो सहायक चरित्र लिए गए हैं, सहायक किरदार लिए गए हैं, उनमें जिन कलाकारों का चयन किया गया वो सब बहुत खूबसूरती से, बहुत खूबसूरती से एक दूसरे से जुड़ते हैं और वे फिल्म के प्रभाव को बढ़ाते हैं। आप देखें कि इधर की फिल्मों में सहयोगी किरदारों पर भी काफ़ी काम किया जा रहा है। इसके साथ ही यह फिल्म कुछ एक मैसेज भी लेके चलती है, कुछ एक मुद्दे लेकर चलती है, जिसमें सबसे पहले तो live in relationship, शादी, उसके अलावा लड़कियों की समाज में स्थिति, परिवार में लड़कियों की स्थिति और सो कॉल्ड संस्कृति रक्षक जिस तरीके से मिसबिहेव कर रहे हैं पूरी सोसाइटी के साथ, उन पर आक्षेप करती है यह फिल्म। यह फिल्म एक तरीके से पॉलिटिकल फिल्म भी हो जाती है, है रोमांटिक कॉमेडी, लेकिन रोमांटिक कॉमेडी के पीछे एक सोशल पॉलिटिकल मैसेज भी है इस फिल्म के अंदर, जिसका ये कोई नारा नहीं करती, कोई उद्घोष नहीं करती है, लेकिन यह फिल्म वहाँ छूती है हमको। और यह फिल्म बहुत रोचक है, आप सबको देखनी चाहिए, खास करके कार्तिक आर्यन और कृति सेनन की केमिस्ट्री के लिए भी देखनी चाहिए। दोनों युवा पीढ़ी के आइकॉन हैं और दोनों बहुत ही अच्छे तरीके से इन किरदारों को लेकर के पर्दे पे आए हैं। उन दोनों को बधाई और फिल्म के निर्माता DineshVijan को बधाई। और एक बहुत खूबसूरत फिल्म आप ज़रूर देखने जाएं। मैं इसे साढ़े तीन स्टार देना पसंद करूंगा। धन्यवाद।